दोस्तो आपने नदियां तो बहुत सारीं देखी होंगी मगर आज के इस वीडियो में मैं आपको जिस नदी के बारे में बताने बाला हूँ वह नदी दुनिया की सबसे खास और बीटिफुल नदियों में से भी सबसे ज़्यादा खास और बीटिफुल है इस नदी का नाम है Cano Crystals दोस्तो ये नदी कोलम्बिया में फ्लो करती है और इसे The River of Five Colors के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इस नदी का पानी अलग-अलग जगा पर अलग-अलग Colors का दिखाई देता है और दोस्तो इसी वज़े से काफी लोग इसे Rainbow River के नाम से भी जानते हैं दोस्तो अपने इन्ही attractive colors के लिए ये नदी पूरी दुनिया में famous है दोस्तो ये नदी हमेशा ऐसी नहीं रहती जुलाई से नवंबर तक इस नदी का आधार अलग-अलग colors में yellow, green, blue, black और red होता है जो की नदी के अंदर उगे हुए rhino kolasis plant के कारण होता है दोस्तो इसका मतलब है कि इस नदी का पानी अलग-अलग रंगों का दिखता है इसके नीचे उगे हुए इन रंग-बिरंगे पौधों की कारण दोस्तो ये पौधे शुरुआत में हरे होते हैं फिर पीले रंग में बदल जाते हैं और फाइनली रेड कलर्स के डिफरेंट कलर्स में बदल जाते हैं और उन जगों पर मजबूती से चिपक जाते हैं जहां पर नदी का फ्लो तेज होता है और इसी वजह से इस नदी का पानी अलग-अलग जगा पर इन पौधों के रंगों की कारण अलग-अलग दिखाई देता है Friends, I hope आपको Cano Crystals के बारे में ये marvelous और interesting knowledge पसंद आई होगी हमेशा की तरह thanks for watching the video